Hello friends, welcome to my YouTube channel R K dark knowledge. Book and author के Part 2 में Part 1 में कुछ में बात की नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, देख लीजिएगा। फ्रेंड्स, टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट होने वाला है, इसलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं क्योंकि समय बहुत बलवान होता है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, पुस्तक the three Khans and the emergency of new India की लेखिका कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Kaveree Bamzai. Kaveree Bamzai ji the three Khans and the emergency of new India लेखिका है पुस्तक की। हमारा अगला प्रश्न है, होम इन द वर्ल्ड नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Amartya Sen. Amartya Sen ji ने होम इन द वर्ल्ड नामक पुस्तक लिखी है। इस पुस्तक में अमर्त्य सेन जी ने बताया है कि कैसे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने उन्हें अमर्त्य सेन नाम दिया था। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है, dignity in a digital age making tech work for all of us नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number Khanna. Ro Khanna dignity in a digital age making tech work for all of us नामक पुस्तक के लेखक हैं, याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, स्वच्छ भारत क्रांति पुस्तक की प्रस्तावना लिखी है, किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Narendra Modi ji ने। देखो, प्रस्तावना जो है वो है लिखी नरेंद्र मोदी जी ने। अगर हम बात करें विमोचन की तो विमोचन कराए गजेंद्र सिंह शेखावत और स्मृति ईरानी जी ने। और वहीं अगर हम बात करें राइटर्स की तो राइटर है परमेश्वरन अय्यर, याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, लिविंग माउंटेन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Amitav Ghosh. Amitav Ghosh ने लिविंग माउंटेन नामक पुस्तक लिखी है। यह पुस्तक एक महामारी के दौरान लिखी गई थी। यह वर्तमान समय पर आधारित एक काल्पनिक कहानी है जिसमें इंसानों में प्रकृति का कैसे शोषण किया है यह बताया गया है। ये याद रखना है फ्रेंड्स, याद रहेगा। ठीक है, चलते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है, Modi India calling 2021 पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Chandmal Kumawat. Chandmal Kumawat ji Modi India calling 2021 के लेखक हैं। इस पुस्तक में नरेंद्र मोदी जी की 107 देशों की विदेशी यात्राओं का उल्लेख किया गया है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, बच्चों की नई पुस्तक द क्रिसमस पिग पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, J K Rowling. J K Rowling ji बच्चों की नई पुस्तक द क्रिसमस पिग के लेखक हैं। इनकी एक पुस्तक और महत्वपूर्ण है, वो है हैरी पॉटर। हैरी पॉटर जो पुस्तक है वो भी जे के रोलिंग जी ने लिखी है, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, कर्म योद्धा ग्रंथ पुस्तक किसके जीवन से प्रेरित होकर लिखी गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Narendra Modi ji. Narendra Modi ji के जीवन से प्रेरित होकर कर्म योद्धा ग्रंथ पुस्तक लिखी गई है। अगर बात करें इसके विमोचन की तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने इसका विमोचन किया है, यह आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, I am not मसीहा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए एवं बी दोनों। देखिए जो I am not मसीहा है ये एक आत्मकथा है और आत्मकथा वही लिखता है जिसकी होती है। तो सोनू सूद जी की ये कथा है तो ये सोनू सूद जी ने लिखी है, लेकिन इसमें हेल्प करी है मीना अय्यर जी ने। इसका सही आंसर इसलिए ऑप्शन नंबर सी, ए एवं बी दोनों। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, द इंडिया स्टोरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Vimal Jalan. Vimal Jalan ji the India story पुस्तक के लेखक हैं। विमल जालान जी पूर्व आरबीआई गवर्नर हैं। इस पुस्तक में भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में बताया गया है, यह आपको याद रखना है फ्रेंड। हमारा अगला प्रश्न है, उड़ीसा इतिहास नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Utkal Kesari. Utkal Kesari ji Orissa इतिहास नामक पुस्तक के लेखक हैं। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, a little book of India celebrating 75 year of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Ruskin Bond.
Ruskin Bond ji a little book of India celebrating 75 years of independence नामक पुस्तक के लेखक हैं। आपको याद रखना है फ्रेंड। इस पुस्तक में भारत के पिछले 75 वर्षों की प्रगति के बारे में बताया गया है, आपको याद रखना है फ्रेंड्स, याद रहेगा। हमारा अगला प्रश्न है, लॉन्च पुस्तक प्राइड प्रीजुडिस एंड पोंडिट्री के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Shashi Tharoor. Shashi Tharoor ji pride prejudice and punditry नामक पुस्तक के लेखक हैं, ये आपको याद रखना है। इस पुस्तक में 10 खंड हैं, प्रत्येक खंड के अलग-अलग विषय पर चर्चा की गई है, जैसे आधुनिक भारतीय इतिहास, भारतीय राजनीतिक और शशि थरूर जी के 2019 के साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया है। यह आपको याद रखना है फ्रेंड्स, याद रहेगा। हमारा अगला प्रश्न है, एलिफेंट इन the womb किस अभिनेत्री के द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो यह लिखी गई है ऑप्शन नंबर डी, कल्कि कोचलिन के द्वारा। कल्कि कोचलिन के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है, यह आपको याद रखना है। इस पुस्तक में गर्भावस्था और मातृत्व के बारे में सोचने वाली किसी भी महिला के लिए पालन पोषण के बारे में लिखा गया है कि कैसे किसी बच्चे का पालन पोषण किया जाता है, इस बारे में बताया गया है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, इन एन आइडियल वर्ल्ड नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Kunal Basu. Kunal Basu ji ने इन एन आइडियल वर्ल्ड नामक पुस्तक को लिखा है, आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, रिपोर्टिंग इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Prem Prakash. Prem Prakash है जो वो रिपोर्टिंग इंडिया नामक पुस्तक के लेखक हैं, याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, the book of Bihari literature नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Abhay K. Abhay K ji the book of Bihari literature नामक पुस्तक के लेखक हैं, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, 400 डेज नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Chetan Bhagat. Chetan Bhagat ji 400 days यानी 400 डेज नामक पुस्तक के लेखक हैं, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, सच कहूँ तो नामक पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Neena Gupta. Neena Gupta ji की यह आत्मकथा है सच कहूँ तो। ये आपको याद रखना है फ्रेंड। हमारा अगला प्रश्न है, राइटिंग फॉर my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Ruskin Bond. Ruskin Bond writing for my life पुस्तक के लेखक है। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, प्रॉमिस मी डैड पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Joe Biden. Joe Biden है जो प्रॉमिस मी डैड पुस्तक के लेखक हैं। ये आपको याद रखना है फ्रेंड। फ्रेंड मैंने end of the video revision section भी रखा है, जिससे कि आपको ये सारे जो क्वेश्चन है इसी वीडियो में याद हो जाएंगे। तो रिवीजन सेक्शन आप ज़रूर लगाइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Yuva Bharat the heroes of today नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Devir Singh Bhandari. Devir Singh Bhandari ने Yuva Bharat the heroes of today नामक पुस्तक को लिखा है। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, पूर्व भारतीय क्रिकेटर कपिल देव और सुनील गावस्कर ने रिस्ट एश्योर्ड नामक पुस्तक का विमोचन किया है। यह एक आत्मकथा है। यह किसकी आत्मकथा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Gundappa Vishwanath, जो कि पूर्व भारतीय क्रिकेटर कप्तान हैं। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, उड़ान एक मजदूर बच्चे की नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Mithilesh Tiwari. Mithilesh Tiwari ji Udaan एक मजदूर बच्चे की नामक पुस्तक के लेखक हैं। यह आपको याद रखना है फ्रेंड। हमारा अगला प्रश्न है, माय एक्सपेरिमेंट विद साइलेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Sameer Soni ji. Sameer Soni ji my experiment with silent पुस्तक के लेखक हैं। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, ऑपरेशन खात्मा पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों। अश्विनी भटनागर और आरसी गंजू दोनों ही ऑपरेशन खात्मा पुस्तक के लेखक हैं। आपको याद रखना है फ्रेंड। हमारा अगला प्रश्न है, Cooking to save your life नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Abhijit Banerjee. Abhijit Banerjee ji cooking to save your life नामक पुस्तक के लेखक हैं। ओके फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Manohar Parrikar brilliant mind simple life पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Nitin Anant Gokhale. Nitin Anant Gokhale Manohar Parrikar brilliant mind simple life पुस्तक के लेखक हैं। इस पुस्तक में नितिन गोखले ने गोवा राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री मनोहर पारिकर के जीवन के बारे में लिखा है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, the classes of 2006 sneak peek into the misadventures of the great Indian engineering life नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Akash Kansal. Akash Kansal ji ने the classes of 2006 sneak peek into the misadventures of the great Indian engineering life नामक पुस्तक को लिखा है। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, दी अंबुजा स्टोरी पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Narottam Sekhsaria. Narottam Sekhsaria ji की आत्मकथा है दी अंबुजा स्टोरी। नरोत्तम सेखसरिया जी की आत्मकथा है, ये आपको याद रखना है। नरोत्तम सेखसरिया जी कौन है? अंबुजा सीमेंट के मालिक है। इसमें इन्हीं के बारे में बताया गया है कि कैसे इन्होंने मतलब अंबुजा कंपनी को इतनी ऊंचाइयों तक ले गए और एक विशाल कंपनी के रूप में उजागर किया। ये इस दी अंबुजा स्टोरी नामक पुस्तक में इन्होंने नरोत्तम सेखसरिया जी ने बताया है, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, the queen of Indian pop the authorised biography of Usha Uthup नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Vikas Kumar Jha. याद रहेगा friend, Vikas Kumar Jha ji the queen of Indian pop the authorised biography of Usha Uthup नामक पुस्तक के लेखक हैं। हमारा अगला प्रश्न है, the little book of joy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों, दलाई लामा और डेसमंड टूटू। ये दोनों the little book of joy नामक पुस्तक के लेखक हैं, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, तो ये थे हमारे friends most important question topic book and author से। अब हम इन क्वेश्चनों का रिवीजन करेंगे जिससे कि ये क्वेश्चन इसी वीडियो में याद हो जाए अच्छे से। तो चलिए रिवीजन पार्ट शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या था?
पुस्तक the three Khans and the emergency of new India की लेखिका कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कावेरी बमजई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होम इन द वर्ल्ड नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसका सही आंसर क्या है? अमर्त्य सेन। याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, dignity in a digital age making tech work for all of us नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रो खन्ना। हमारा अगला प्रश्न है, स्वच्छ भारत क्रांति पुस्तक की प्रस्तावना किसने लिखी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी जी ने। याद रखिएगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, लिविंग माउंटेन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो सही आंसर होगा अमिताभ घोष। अमिताभ घोष जी ने लिविंग माउंटेन नामक पुस्तक लिखी है, याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, मोदी इंडिया कॉलिंग 2021 पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? चांदमल कुमावत। चांदमल कुमावत मोदी इंडिया कॉलिंग 2021 पुस्तक के लेखक हैं, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, बच्चों की नई पुस्तक द क्रिसमस पिग पुस्तक के लेखक कौन है? जेके रोलिंग। इनकी एक पुस्तक और है फेवरेट, कौन सी? हैरी पॉटर, जो बहुत सी एग्जामों में पूछे जाते हैं, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, कर्म योद्धा ग्रंथ पुस्तक किसके जीवन से प्रेरित होकर लिखी गई है? तो किसके जीवन से प्रेरित होकर लिखी गई है? नरेंद्र मोदी जी के जीवन से प्रेरित होकर। हमारा अगला प्रश्न है, I am not मसीहा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सोनू सूद और मीना अय्यर, क्योंकि ये एक आत्मकथा है तो सोनू सूद जी की आत्मकथा है और सोनू सूद जी ने मीना अय्यर जी के सहयोग से इस पुस्तक को लिखा है, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, द इंडिया स्टोरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा विमल जालान, जो कि पूर्व आरबीआई गवर्नर थे, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, उड़ीसा इतिहास नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर है उत्कल केसरी, याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, a little book of India celebrating 75 years of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर है रस्किन बॉन्ड। हमारा अगला प्रश्न है, लॉन्च पुस्तक प्राइड प्रीजुडिस एंड पुंडिटरी के लेखक कौन है? तो सही आंसर है शशि थरूर। अगला प्रश्न है, एलिफेंट इन दी वोम किस अभिनेत्री के द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो सही आंसर है कलिक कोचलिन। हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, In an ideal world नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो सही आंसर हो जाएगा Kunal Basu. Next question, reporting India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर प्रेम प्रकाश। हमारा अगला प्रश्न है, the book of Bihari literature नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा अभय के। हमारा अगला प्रश्न है, 400 डेज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर है चेतन भगत। हमारा अगला प्रश्न है, सच कहूँ तो नामक पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो नीना गुप्ता इसका राइट आंसर होगा। हमारा अगला प्रश्न है, राइटिंग फॉर my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा Ruskin Bond. Next question, promise me dad पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा जो बाइडेन। अगला प्रश्न है, Yuva Bharat the heroes of today नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देवीर सिंह भंडारी। हमारा अगला प्रश्न है, पूर्व भारतीय क्रिकेटर कपिल देव और सुनील गावस्कर ने रिस्ट एश्योर्ड नामक आत्मकथा का विमोचन किया है। यह किसकी आत्मकथा है? तो सही आंसर हो जाएगा गुंडप्पा विश्वनाथ, पूर्व भारतीय क्रिकेटर कप्तान। हमारा अगला प्रश्न है, उड़ान एक मजदूर बच्चे की नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर मिथिलेश तिवारी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई एक्सपेरिमेंट विद साइलेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा समीर सोनी जी। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन खात्मा पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा अश्विनी भटनागर और आरसी गंजू। नेक्स्ट प्रश्न है, cooking to save your life नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर हो जाएगा अभिजीत बनर्जी। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, Manohar Parrikar brilliant mind simple life पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही आंसर हो जाएगा नितिन अनंत गोखले। हमारा अगला प्रश्न है, the classes of 2006 sneak peek into the misadventures of the great Indian engineering life नामक पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर आकाश कंसल। हमारा अगला प्रश्न है, दी अंबुजा स्टोरी पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो सही आंसर नरोत्तम सेकसरिया। हमारा अगला प्रश्न है, the queen the authorised biography of Usha Uthup नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा विकास कुमार झा। हमारा अगला प्रश्न है, the little book of joy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दलाई लामा और डेसमंड टूटू। याद रहेगा फ्रेंड्स। हमारा अगला प्रश्न है, Friends, ये थे हमारे बुक्स एंड ऑथर्स टॉपिक से महत्वपूर्ण क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगर आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।